देश विदेव की सभी खबरों से थोड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब परें और बैड़ाई का दबाना ना भूलें और खबर पारे हमारी पहली नज़र नमस्कार में प्रिति शर्म और आप देख रहें कॉटबेट पुलेटि न्यूस खबर हलदवानी से है आज हलदवानी के सरकेट हाउस गौला पार में प्रदेश सरकार के शहरी विकास मंत्री मदन कौशिक के द्वारा एक प्रेस वर्ता की गई प्रेस वर्ता में भीविन भिवागों के उच अधिकारियों के साथ कई योजनाओ को लेकर बैठक संपन हुई जैसे भीमतान में सौंदर्य करन नगर निगम हलदवानी में प्रस्तावित बोर्ट के मिटिंग में आए प्रस्तावों के समधान एवम शहर में तूटी सड़के पत प्रकाश एवम अन्यकारे योजनाओ के लिए सबी अधिकारियों के साथ विचार विमर्ष किया गया साथी शहरी विकास मंत्री के द्वारा कहा गया कि सरकार के पास क्रोनम हमारी से लड़ने के लिए संसादनों के कमी नहीं वही नेता प्रतिपक्ष ने बताया शहरी विकास मंत्री के कारेकर्म में मौझूद थे जहाँ पर जिले के सबी उच अधिकारियों और विधायों को बुलाया गया था नेता प्रतिपक्ष द्वारा बताया गया कि पिस्टी बैठक में शहरे विकास मंत्री के द्वारा परतियेक विधायक को एक एक कलोर रुपे देने की बात कही गई थी नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि शहरे विकास मंत्री के द्वारा जो धनराशी दी गई थी तड़कों के निर्मान कार्यों के लिए जिन शेत्रों में काम नहीं हो पाया है वहां के प्रस्ताव पूना दिये गए है वहीं शहरी विकास मंतरी मदन कौशिक के द्वारा एक करोर पर पुना देनी की बाद भी कही गई है साथी नेता प्रतिपक्ष ने मदन कौशिक जी का अभार व्यक्त किया कि खनन फाउंडेशन से पैसा दिया गया है नेता प्रतिपक्ष ने बताया कि सहरी विकास मंतरी का अना और पैसा देना छेटर के लिए काफी महातपूर है वहीं बताया गया कि बैठक में किसी ने पानी किसी के द्वारा सडके वा अन्य कारों के लिए मांग की गई नेता प्रतिपक्ष द्वारा बताया गया कि एक दो सडके उनके द्वारा भी मांगी गई थी जो कि ठीक हो गई थी लेकिन PWUD के द्वारा अभी तक बनाई नहीं कहीं है सडकों पर नेता प्रतिपक्ष का कहना है कि परदेश में सडकों का बहुत बुरा हाल है कहीं भी कोई सड़क बनती नज़र नहीं आ रही है वहीं नेतर प्रतिपक्ष के द्वारा सरकार को कड़ घरे में खड़ा करते कहा की हरिद्वार से धेरादूर मार्ग जो बन रहा है कई सालों में अभी तक संपूर नहीं बन सका है कहें भी कोई काम दिखाई नहीं देता है साथी नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि जहां एक और प्रदेश डेंगो की रोख थाम के लिए बड़े बड़े दावे कर रही है वही सड़कों पत जो बड़े बड़े कटे हैं उन्हें में पानी जमा होने से डेंगु वहीं से उत्पन होगा अभी कुरोना मामारी की मार्ट जेल रहा है परदेश दूसरी या डेंगु की मार्ट जेलने को तयार रहे नेता प्रतेपक्ष ने कहा कि सरकार में बैठे मंतरियों और अधिकारियों को हम निरंतर बताते रहते हैं कि प्रदेश के हारात कैसे हैं इसके बाद जो भी सभी सत्ता की मद में मदमस्त बैठे हैं जिसका जवाब प्रदेश की जंता 2022 के चुनाओं में इनको देगी आप देख रहे हैं हल्दवानी साथ लगवार की रिपोर्ट फिलाल कपरों में इतना ही बाकिंग अबरों के लिए देखतरी कॉट्पेट बिलेटर न्यूज नमस्कार मैं मैं खुद उस पैठेक में मौजूद थी उनने सब ने जिले के विधायक अधिकारियों को बुलाया था पिछली बार जब उन्होंने बैठक की थी तो एक एक करोड रुपे धन देने की बाद प्रतेक बिधायक को कहा था तो उन्होंने उसे कंफर्म किया क्या हुआ मैंने भी सडकें दी थी तो अभी प्ली डेबलूड की और से उस पर कारवाई नहीं हुई उन्हो फाउंडेशन से पैसा दिया जा रहा इसका धन्यवाद हो पहली बार आप ही ने इसे उठाया है तो देंगे उनका आना और पैसा देना दोनों ही क्षेत्र के हित में उपयोगी है किसी ने केवल पानी की बात की किसी ने सडक मांगी बेंतों सडकें मांगी थी वो उन्होंन खास कर मंडी से लेके पीन पानी तक का जो एरिया है वो बिल्कुल गड्डों में तब्दीर हो चुका है डेंगू रोक रहें उन्हीं के गड्डों में पानी भरेगा जिसमें डेंगू पैदा होंगे अभी तो करोना की मार जहिल रहे हैं डेंगू के लिए भी तयार रही है जैसा कि मदन कौसिक जी ने कहा कि सरकार डेंगू से लड़ने के लिए तैयार है और हमारे पास संसाधन पूरे हैं तो उन्हें तो सरकार में रहके यही कहना चाहिए यूश्वर न करें डेंगू हो अभी करोना की मार दोग जेल नहीं पाएं तो डेंगू की मार कहां से जेले गिरता है, तो बहुत बुरा हाल है, सडकों का बुरा हाल है, एक भी सडक नहीं बन रही है, और ये हम मंत्री को, उनके सलाकारों को दिन बर सुचित करते रहते हैं, पर कोई कान में जू नहीं रेंग रही है, सब सत्ता के मद में मदमस्त है, और ये मदमस्ती तभी निकलेगी जब दो हर्यार बाइस में जनता जबाब देगी